जिन्दगी में जब चुनौतियां डेरा जमाएं, जब इरादे खुद को आजमाएं, तब आगे बढ़ने की जिद लिए चलते जाना और संघर्ष से अपना रास्ता बनाना, यही संदेश देती है कानपूर की प्रेणा वर्मा की कहानी MSME सेक्टर में एक कामिया वुमन अंत्रपुनर की भेचान बना चुकी प्रेणा के लिए यहां तक का सफर आसान नहीं था क्योंकि इस काम को उन्होंने अपनी मर्जी से नहीं चुना, बलकि इस काम ने उन्हें चुना मैं इस इंडस्टी में बाई च्वाइस नहीं आई हूँ, बाई चांस आई हूँ, एक दो महीं नहीं बीते थे तो मुझे रेलाई जुआ, पार्टनर्सिप या किसी तरीके का एसोसियेशन बहुत समय तक की नहीं चल पाएगा, मुझे चैलेंज किया जाता है और वो चैले मेरे लिए एक टर्निंग पॉइंट साबित होता है रहा में आने वाली चुनोतियों को फ्रेंडा ने आगे पढ़ने के लिए सीडी तो बना लिया, लेकिन आगे मुश्किलों का अमबार लगा था नहीं उन्हें लेधर इंडस्ट्री के बारे में कोई खास जानकारी थी और ना अपना काम शुरू करने के लिए जेब में पूँजी इंडस्टी का नॉलेज जीरो, लेधर मैं नहीं पैचान पाती थी, खेर काम तो करना ही था तो मैंने जो मेरे पास पैसा था जो मेरी जमा पुंजी से 3-4 हजार रुपए उसमें से मैंने का चलो मैं इसको ही करती हूँ शुरुवात से ही प्रेंडा ने ताने सहे लेकिन तूटने के बजाए वो डटी रही उन्होंने खुद को साबित करने की जैसे जिद पकड़ ली और लेधर प्रड़क्स की मैनुफैक्टरिंग से जुड़ी बारीकियां सीखते हुए आगे बढ़ती रही काम स्टार्ट किया, बिजनेस स्टार्ट किया उस समय बहुत से ऐसे नेगेटिव रिमार्ट मिलते थे तो जब मुझे सबसे पहले स्टेट गवर्णमेंट से मुझे अवार्ड मिला है तो वो बहुत एक टर्निंग पॉइंट था लोगों का पर्सेप्शन बदला मेरे लिए यह कि मैं क्या करती हूँ, क्या नहीं करती हूँ, फिर चीजे दिखने लगती है प्रेणा ने अपनी लगन से नए और बहतर तौर तरीके सीखे और लेदर के काम में महारत हासिल कर ली क्यालिटी से कोई समझोता ना करने वाली प्रेणा, कुशल व अनुभवी कारिगरों और आधुनिक मशीनों के जरी लेदर प्रोडक्ट्स तयार करवाती है और बहतरीन मार्केटिंग स्ट्राटेजी के साथ उन्हें देशी नहीं, विदेशों में भी एक्सपोर्ट करती है अपने साहस, संघर्ष और संकल्प से MSME सेक्टर की बुलंदियों को छूने वाली प्रेणा वर्मा आज महला सशक्तिकरन की